मित्रों, आज पटियाला हाउस कोर्ट के अंदर जो कुछ हुआ उस पर हम कोई टिप्पणी नहीं करेंगे, लेकिन कोर्ट के बाहर जो बयानबाजी हुई है, जो नाटकीय घटनाक्रम हुआ है, निश्चित तौर से उस पर हम ज़रूर कुछ कहना चाहेंगे। हमने देश के इतिहास में पहली बार देखा कि फाइट अगेंस्ट Corruption हमेशा होती रही है, बट फाइट फॉर Corruption, और वो भी बहुत बेशर्मी के साथ। हमने जो है वो भ्रष्टाचार के खिलाफ तो लड़ाई बहुत देखी, लेकिन भ्रष्टाचार के पक्ष में लड़ाई पहली बार देखी है। और जब हम इसीलिए कहते हैं कि करप-, कांग्रेस फ्री भारत, कर-, कांग्रेस मुक्त भारत, तो हम, हमारा सीधा अर्थ है कि Corruption मुक्त भारत। और unfortunately Congress and corruption made for each other, ये बा-, एक बार फिर आज साबित हुआ है। हम जब कहते हैं कि कांग्रेस मुक्त भारत होना चाहिए, तो शुद्ध रूप से, क्योंकि कांग्रेस के समय में जो जिस तरह का Corruption था, जिस तरह का कुशासन था, तो उस Corruption और कुशासन से देश को मुक्त कराने की बात करते थे। लेकिन आज हमें लगा कि सत्ता में तो ये Corruption और कुशासन के माहिर थे, लेकिन विपक्ष में आकर के भी Corruption और कुशासन के किंग बने हुए हैं। और इसीलिए Corruption के पक्ष में जिस तरह का उनका क्रांतिकारी व्यवहार था, वो पूरे देश ने आज देखा। ऐसा लग रहा था जैसे Corruption के आरोप में कोई आरोपी ना हो, बल्कि महान स्वतंत्रता संग्राम सेनानी हो और सड़कों पे ये उतर आए। हमारे ऊपर आरोप लगाना, BJP पर आरोप लगाना, केंद्र की सरकार पर आरोप लगाना कि ये सारा के सारा जो कुछ भी हुआ है वो BJP के कारण हुआ है। आप खुद ही कहते हैं कि सैकड़ों साल पुरानी National Herald कंपनी है जो कि आपकी विरासत है, बिल्कुल विरासत होगी। आप खुद ही कहते हैं कि जो National Herald में आरोप, जो गड़बड़ झाला हुआ है, जो घोटाला हुआ है, जो घपला हुआ है, वो है।
आप खुद ही इस बात को और पूरा देश जानता है कि इस गड़बड़ झाले में कि आज जो है वो आपके शीर्ष नेतृत्व तक पहुंच चुकी है, तो इसमें BJP और इसमें केंद्र सरकार कहां से शामिल हो जाती है? National Herald आपका, उसमें गड़बड़ घोटाला और गड़बड़ झाला आपका, उसमें घपला घोटाला आपका, और कोर्ट में जो केस है वो कोर्ट का सम्मन है। BJP ने कोई अपने हेडक्वार्टर से सम्मन नहीं भेजा है कि आप हमारे हेडक्वार्टर में आइए। इसलिए हमें लगता है कि जो कोर्ट के फैसले हैं या जो न्यायालय के जो मामले हैं उनमें इस तरह की राजनीति करना, संसद को नहीं चलने देंगे साहब, उसके लिए कहीं पे निगाहें कहीं पे निशाना। संसद को इसलिए नहीं चलने दिया जा रहा था कि 19 तक का इंतजार किया जा रहा था कि भ्रष्टाचार बेईमानी को एक बलिदानी बना दिया जाए और जो भ्रष्टाचार के आरोप में लोग शामिल हैं उनको जो है वो महान देशभक्त दिखाने की कोशिश किया जाए। ये सारे के सारी जो कवायद है वो कांग्रेस पार्टी के लिए को बूमरैंग करेगी। मित्रों, हमारा अभी भी यही कहना है कि कांग्रेस पार्टी को एक बार फिर से आत्मचिंतन करना चाहिए। जिस तरह का उनका नकारात्मक अहंकार भरा हुआ रवैया अभी तक है, उससे एक बात बार बार देश के सामने साफ हो रही है, देश को बार बार दिखाई पड़ रहा है कि कांग्रेस आज भी Corruption के साथ खड़ी हुई है। आज भी जो है वो Congress and corruption made for each other की जो कहावत है वो चरितार्थ हो रही है। इसलिए आपको डरने की जरूरत नहीं, कोई नहीं आपको डरा रहा है, ना आप डरिए और ना आप देश को डराइए। यह हमारा बहुत स्पष्ट मत है। अगर किसी ने कोई गलत काम नहीं किया है, कोई गुनाहगार है, कोई बेगुनाह है, वो अदालत तय करेगी। लेकिन ये तय करना पहले से कोर्ट की प्रक्रिया चल रही हो और आप बाहर खड़े होकर के ये कहें कि ये साजिश है, ये षड्यंत्र है, ये राजनीतिक प्रतिशोध है, ये political vendetta है, वो इस बात को स्पष्ट करता है कि दाल में काला नहीं है, लगता है कहीं ना कहीं पूरी दाल काली है। इसलिए हमारा यही अनुरोध है कि आप कोर्ट की लड़ाई कोर्ट में लड़िए, ना आप डरिए और ना देश को डराइए और ना किसी और को डराइए। पूरा देश जानता है कि आपके परिवार की विरासत को भी जानता है, आपकी सियासत को भी जानता है। इसलिए जो है उसे बार बार दोहराने की ज़रूरत नहीं। देश इतिहास भी जानता है, देश भूगोल भी जानता है और देश कांग्रेस का वर्तमान भी जानता है। इसलिए हमारा सिर्फ इतना ही अनुरोध है कांग्रेस के मित्रों से भी और आपके माध्यम से देश से भी कि देश को जज करना चाहिए कि ऐसे गंभीर भ्रष्टाचार के मामलों में अगर कोई आरोपी है तो उसको अदालत का सामना करना चाहिए या सड़क पे तांडव करना चाहिए।
नकवी जी आज राहुल गांधी को बेल मिलने के बाद उन्होंने फिर से प्रधानमंत्री पर आरोप लगाया कि ये झूठे आरोप लगा रहे हैं। इस पर क्या?
देखिए, हमें क्या लग रहा है कि कुछ लोगों को प्रतिदिन सुबह उठते ही एक बार जो है वो पीएमओ चालीसा पढ़ने की आदत है, MODI चालीसा पढ़ने की आदत है, और जब तक उन्हें लगता है कि जब तक ये एक दो दिन में एक दो बार ना कर ले तब तक उनका डाइजेशन ठीक नहीं होता। तो इसलिए उन्हें अगर इस पीएमओ चालीसा पढ़ने पर, MODI चालीसा पढ़ने पर उनका हाजमा ठीक होता रहता है तो हमें कोई इसमें आपत्ति नहीं है।
नकवी जी सरकारी एजेंसियों के दुरुपयोग का भी आरोप लगाया है।
सर एक सवाल एक सवाल ये भी है कि वो कांग्रेस की तरफ से कहा जा रहा है कि सुब्रमण्यम स्वामी को इनाम दिया गया, बंगला दिया गया, सिक्योरिटी दिया गया, ये उनको इनाम मिला इस केस की वजह से।
और साथ ही सरकारी एजेंसियों के दुरुपयोग
राबर्ट वाड्रा को किसने बंगला दिया था? हमने तो नहीं दिया। वो कौन से एमपी हैं? हमें लगता है कि पहली बात कांग्रेस को होमवर्क करके थोड़ा बहुत काम करना चाहिए। कांग्रेस को इस बात को समझ के करना चाहिए कि दर्जनों लोगों को मकान मिलते हैं सिक्योरिटी कारणों से, सुरक्षा के कारणों से। उसमें राबर्ट वाड्रा साहब भी हैं, उसमें प्रियंका गांधी जी भी हैं जो किसी भी हाउस की मेंबर नहीं है।
सर कांग्रेस कह रही है कि ये बदले की भावना की राजनीति है।
हमने इसीलिए कहा कि कोर्ट की लड़ाई कोर्ट में लड़िए और किसी तरह का किसी भी रूप में न तो उन्हें डरने की ज़रूरत है और न उन्हें देश को डराने की ज़रूरत है, न उन्हें हताश होने की ज़रूरत है, न निराश होने की ज़रूरत है। उन्हें कोर्ट पर विश्वास रखना चाहिए और कोर्ट की लड़ाई कोर्ट में लड़ें। और जो राजनीतिक बातें हैं, राजनीतिक लड़ाई है, वो दो दो हाथ हमसे करिए, हम तैयार हैं आपको जवाब देने के लिए।
सर संसद पे आपको लगता है असर पड़ेगा इसका?
नहीं, मुझे नहीं लगता। संसद जो है वो सोमवार से सुचारू रूप से चलनी चाहिए और क्योंकि अभी आल पार्टी मीटिंग हुई थी, विशेष तौर से राज्यसभा के जो भी फ्लोर लीडर्स हैं और जो प्रमुख नेता हैं उनके साथ, और वहाँ पर कांग्रेस पार्टी समेत सभी लोगों ने कमिट किया है, कमिटमेंट दिया है कि जो कुछ भी नुकसान हुआ है इन शीतकालीन सत्र के दौरान उसकी हम भरपाई करेंगे, देर रात तक बैठ करके काम करेंगे और कई महत्वपूर्ण बिल हैं जो लंबित हैं वो पास होंगे। हमें अभी तो यही उनके आश्वासन पर हमें अभी विश्वास है। अब मंडे को हम देखते हैं क्या माहौल रहता है।
लेकिन लेकिन जीएसटी पर तो ये तय हो गया है कि वो बहुत मुश्किल है।
नहीं, जीएसटी पे हमारा मत है कि जीएसटी भी इसी सत्र में पास होना चाहिए और इस बात को हमने मीटिंग में कहा भी, और लगभग सभी राजनीतिक दलों का जीएसटी के पक्ष में विचार था, जीएसटी के पास करने के पक्ष में दिखाई पड़े। कांग्रेस पार्टी ने विरोध तो नहीं किया, लेकिन उन्होंने अपना वो निर्णय कोई साफ तरीके से नहीं सुनाया। इसलिए हमारी कोशिश है कि अगर हो सके तो इस, इसी सत्र में, अभी तीन दिन का समय है, जीएसटी भी पास हो।
सर
प्रमोद तिवारी कांग्रेस के वरिष्ठ नेता से हमारी बात हुई, उन्होंने साफ साफ कहा कि हम जीएसटी का समर्थन नहीं करेंगे, ना भविष्य में करेंगे, जो इस समय वर्तमान जो बिल है।
देखिए, वो उन्होंने क्या कहा है वो महत्वपूर्ण नहीं है। जो बैठक में तय हुआ है वो मैंने आपको बताया। और हमारा अभी भी कमिटमेंट है कि जीएसटी, देखिए जीएसटी हो या कोई भी जो बिल है वो कोई हमारा पर्सनल बिल थोड़ी है भैया। BJP हेडक्वार्टर का बिल नहीं है, कांग्रेस केंद्र सरकार का पर्सनल बिल नहीं है, ये देश के विकास से जुड़ा हुआ है, देश के रिफॉर्म से जुड़ा हुआ है, देश के लोगों के गांव, गरीब, किसान, कमजोर तबकों की तरक्की से जुड़ा हुआ है। और अगर कांग्रेस पार्टी ने देश के आम लोगों की तरक्की में बाधा बनने का काम किया है तो ये बड़ा भारी पाप है। Thank you.